अम्मा, कुछ सुना है आपने? शफीका आपा चांद रात को निकाह करना चाहती हैं। हम इतनी जल्दी भला कैसे इंतज़ामात कर पाएंगे? रमज़ान के दिनों में तो वैसे भी तैयारियां मुश्किल हो जाती हैं। इनको तो आदत है हथेली पर सरसों जमाने की, सौ बखेड़े होते हैं। अब भला यूं मुंह उठाकर निकाह के दो बोल तो नहीं पड़वा देंगे ना? लाख झंझट होते हैं। मेरे तो हाथ पांव फूले जा रहे हैं। आप मना कर दें इनको कि हमें निकाह नहीं करना इतनी जल्दी। अतिया बेगम ने जब से शफीका बेगम का इरादा सुना था तब से सास के सर पर खड़ी झुंझलाहट का इजहार कर रही थीं। अरे अतिया, तुम काहे को इतना घबरा रही हो? कोई लंबा चौड़ा प्रोग्राम थोड़ी रखना है। धूम धड़क्का और शोर शराबा शादी पर कर लेंगे, बस घर के लोगों के सामने निकाह हो जाएगा। सुल्ताना बेगम ने मलामत से बहू को समझाया। छोटी हो या बड़ी, अम्मा तकरीब तो तकरीब होती है ना। बेटी के मामलात में वैसे भी सौ पंचायतें निकल आती हैं। और क्या हो गया बेगम? उस वक्त लुकमान साहब कमरे में दाखिल हुए और हवास बाख्ता अतिया बेगम को देखकर सवाल किया। अरे भाई, होना क्या है, आपकी बहन को तो आदत है शोशे छोड़ने की। अब शोशा छोड़ दिया कि चांद रात को हफ्सा और बासिम का निकाह कर दिया जाए। अरे भाई, तो इसमें इतना बदहवास होने की क्या ज़रूरत है? तुम कौन सा घर में अकेली हो? सबुई है, alishba है। चुप करें आप, alishba का नाम इस मौके पर ना ही लें तो बेहतर है। एक तो आपा ने दिमाग ख़राब कर दिया है, ऊपर से आप भी। कर लूँगी मैं सब कुछ खुद ही। alishba का नाम सुनकर अतिया बेगम का गुस्सा मज़ीद बढ़ गया और वो तनतनाती हुई कमरे से निकल गईं। सुल्ताना बेगम और लुकमान साहब तासुब से इन्हें देखते रह गए। सुल्ताना बेगम अपने तीन बच्चों लुकमान, शफीका और एजाज़ के साथ अबाई घर में रहती थीं। शौहर का इंतकाल हो चुका था, अपनी ज़मीनें और अपना काम था। दोनों भाई तालीम से फ़ारिग हो गए तो छोटा सा कारोबार स्टार्ट कर लिया। शफीका ने इंटर का इम्तिहान पास कर लिया तो इनकी शादी कर दी गई और वो अपने शौहर इंसार के साथ दूसरे शहर शिफ्ट हो गईं। लुकमान साहब की शादी अतिया बेगम और एजाज़ साहब की शादी सबूही से कर दी गई। शफीका के दो बेटे बासिक और बासिम और एक बेटी अबीरा थी। लुकमान अहमद का एक बेटा असजद और बेटी हफ्सा थी, जबकि एजाज़ साहब की बेटी alishba थी। घर पर सुल्ताना बेगम की मुकम्मल हुक्मरानी थी। दोनों बहुएं इनका हर हुक्म मानती, आपस में कोई रंजिशें या चपकलिश ना होती। बच्चे बड़े सब मिलजुल कर प्यार से रहते। घर के फैसले सुल्ताना बेगम ही करती। कभी कभी शफीका बेगम भी आ जाती तो महीना भर रुकती, घर में रौनक बढ़ जाती। बच्चे भी फुप्पो के आने पर बेहद खुश हो जाते। बच्चों की छुट्टियों को चार चांद लग जाते, सब मिलकर खूब इंजॉय करते। लड़ाई होती भी तो फ़ौरन सुलह हो जाती।
एक दफ़ा ऐसे ही शफीका बेगम आई थीं। शाम के वक्त सब लोग बड़े से सहन में बैठे थे। सबुई चाय बना लाई थी, सब चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। वहीं बच्चे थोड़े फासले पर मुख्तलिफ़ खेल खेलने में मसरूफ़ थे। एक दूसरे से तकरार भी हो रही थी और एक दूसरे की तरफदारियाँ भी हो रही थीं। भाभी और लुकमान भाई, मेरी एक ख्वाहिश है। शफीका बेगम ने चाय का घूंट लेकर बड़े भाई भावज को मुखातिब किया। क्या बात है आपा, बोलें। अतिया बेगम ने बिस्किट की प्लेट सास की तरफ बढ़ाते हुए कहा, मैं चाहती हूँ कि बासिक की दुल्हन alishba को बनाऊँ और बासिम की हफ्सा को। ये मेरी ख्वाहिश है। क्यों एजाज़? सबुई और अम्मा आप लोग क्या कहते हैं? शफीका ने बात मुकम्मल करके सबको बारी बारी देखा। ये तो बहुत अच्छी बात है आपा कि घर के रिश्ते घर में तय हो जाएं। इस तरह रिश्तों में मज़ीद पायदारी पैदा होगी। हमारे बच्चे हैं सारे। क्यों अम्मा? अतिया बेगम ने खुश दिली से कहा। बहुत अच्छा फ़ैसला है। ऐसा सोचकर तुमने अक्लमंदी का सबूत दिया है। हमें कोई एतराज़ नहीं, बल्कि हम भी अबीरा को अपने असजद के लिए मांगते हैं। मगर मेरे ख्याल में ऐसी बातें सिर्फ घर की हद तक हों तो बेहतर होगा। अम्मा ने दानिशमंदाना अंदाज में कहा। मतलब बात तो तय है, शफीका बेगम ने खुश होकर कहा। मुबारक हो, मुबारक हो। सब लोग एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। एजाज़ अहमद और लुकमान अहमद ने आगे बढ़कर बहन को गले लगाया। सबुई दौड़कर फ्रिज से चॉकलेट ले आईं। सब लोग मुस्कुरा दिए। इस बार वापस लौटते वक्त शफीका बेगम बहुत खुश थीं। इस बार मैं बहुत अच्छी यादें लेकर जा रही हूँ भाभी सबुई, उन्होंने भावजों से गले लगकर कहा। फुप्पो अब कब आएंगी दोबारा? alishba रुहासी थी। इसको बासिक के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता था। वो भी alishba का बहुत ख्याल रखता था। सब बच्चों के मुंह भी उतरे हुए थे। कुदरती तौर पर सारे बच्चे एक दूसरे से क्लोज थे। शफीका बेगम खुशगवार यादें लिए अपने शहर को लौट गईं। वक्त गुजरता रहा। इंसार साहब की अच्छी जॉब थी और फिर इनको जॉब की तरफ से ऑस्ट्रेलिया जाने का चांस भी बन गया। एक मुल्क में रहते हुए शफीका बेगम अपने भाइयों, माँ और भावजों से मिलने साल बाद ही जाती थीं। अब इतनी दूर जाने का सुना तो सब लोग उदास हो गए। सबसे ज़्यादा बच्चे उदास थे। alishba जो बासिक से ज़्यादा ही करीब थी, बहुत उदास थी। वो इतनी दूर जा रहा था। मैं तुम्हारे लिए बहुत सारे गिफ्ट लाऊंगा alishba, बासिक ने alishba को उदास देखकर इसका हाथ थाम कर अफसुर्दगी से कहा। मगर बासिक गिफ्ट तो यहाँ रहकर भी दे सकते हो ना, वो मासूमियत से बोली। यार पापा नहीं मानते ना, ज़िद्दी हैं वो, बासिक ने झुंझला कर कहा तो alishba मुंह बनाकर रह गई। इसका नन्हा सा दिल डोल रहा था और फिर शफीका बेगम मियाँ और बच्चों के साथ ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो गईं।
शफीका बेगम ऐसी गईं कि पहली बार छः साल बाद आईं, जब बासिक बाईस साल का हो चुका था। बासिम अठारह और अबीरा सोलह साल की थी। शफीका अपने ससुराल इस्लामाबाद में ही ज़्यादा रहीं, वहीं पर इनका अपना घर भी था। इतने अरसे में alishba जो सोलह साल की थी, मैट्रिक कर चुकी थी। हफ्सा मैट्रिक में थी, असजद ग्रेजुएशन कर रहा था। alishba और बासिक ने एक दूसरे की तरफ देखा। वैसे तो स्काइप वगैरह पर बात हो जाती थी, मगर अब यूँ आमना सामना हुआ था। ब्लू कलर के कॉटन के सूट में लंबे बालों वाली मासूम गुड़िया जैसी alishba बासिक के दिल में उतरती चली गई। यही हाल alishba का था। दुबला पतला सा मगर हैंडसम सा बासिक कितना अच्छा लग रहा था। दोनों ने ढेर सारी बातें की थीं। बच्चे भी अपने रिश्तेदारों से वाकिफ़ थे। हफ्सा और बासिम की आपस में इतनी नहीं बनती थी। दोनों ही लाउबाली थे, मगर बासिक और alishba एक दूसरे पर जान देते थे, जबकि असजद और अबीरा भी एक दूसरे को पसंद करते थे। कुछ अरसा रहकर वो वापस चले गए। कुछ साल गुजार कर बासिक, अबीरा और बासिम की पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद शादी करने का प्रोग्राम था। alishba बहुत अफसुर्दा थी, मगर बासिक बहुत सी उम्मीदें दिलाकर अच्छे अच्छे ख्वाब दिखाकर किसी हद तक इसे मुतमईन कर गया था कि चंद सालों बाद तो हमें हमेशा हमेशा साथ रहना है, और alishba रोते रोते शर्मा कर रह गई थी। वक्त तेज़ी से गुजर रहा था। बच्चों की तालीमी मदारिज तय हो चुके थे। इधर अतिया और सबुई शादी की तैयारियां शुरू कर चुके थे। देखते देखते वक्त गुजर गया। तीन बच्चों की शादी की तैयारियां आसान ना थीं। यहाँ तक कि किसी बच्चे को भी बाहर जाने में कोई इंटरेस्ट नहीं था और वहाँ इंसार थे कि कारोबार में उलझते जा रहे थे। न जाने क्या क्या मसरूफियात थीं। शफीका बेगम इनकी हद दर्जा मसरूफियात और अदम तवज्जोई से बेजारी का शिकार रहने लगी थीं। वक्त के साथ साथ इंसार साहब में मनफी तब्दीलियाँ भी आ गई थीं। अब इनकी बातों में गरूर होता। इनकी नज़र में रुपया, पैसा और ऊंचा स्टेटस ही सब कुछ था। बाज़ औक़ात शफीका इनकी बातों से डर जाती थीं। वो अनजाने खदशात और खौफ में घिरी रहने लगी थीं। बच्चों से जिक्र किया तो बच्चे भी मुतफ़क्किर हो गए कि इनको भी बाप का रवैया नामुनासिब लगता है और एक दिन वो सब कुछ हो गया जिसने शफीका बेगम की हस्ती को बुरी तरह से हिलाकर रख दिया। सुनो, मेरे एक दोस्त की फैमिली है यहाँ, कल इनके घर चलना है। अबीरा के लिए इसके बेटे का रिश्ता आया है और हमें कल वहाँ जाकर बात करनी है। अल्फाज बम की मानिद शफीका के सर पर दे मारे। क्या क्या कह रहे हैं इंसार, आप होश में तो हैं? क्यों, मैंने ऐसा क्या कह दिया कि तुम्हें मेरी दिमागी हालत पर शक हो गया? सब लोग अच्छा रिश्ता देखकर ही शादियां करते हैं, इंतहाई सर्द लहजे में कहा। हाँ, और आपको इस बात का इल्म है कि हमारे तीनों बच्चों के रिश्ते हमने बाहमी खुशी और रजामंदी से तय कर दिए थे। हमारे यहाँ रिश्ते ख़ानदान में तय होते हैं और आपको भी ये बात अच्छी तरह मालूम है।
बचपन से आज तक हमारे घर में इन रिश्तों के हवाले से बातें होती रही हैं। हम और हमारे बच्चे ज़हनी तौर पर इस रिश्तों पर राज़ी और ख़ुश हैं। हम हम नहीं, मैं तो राज़ी नहीं हूँ। क्या मैं उस वक्त मौजूद था? इंसार, आपसे बात करके, आपसे मशवरा लेकर मैंने ये बात की थी। उस वक्त आप भी इस बात पर राज़ी थे, खुश थे और आपने रजामंदी भी दी थी। शफीका बेगम का दिमाग घूम गया। इंसार तो बिल्कुल उल्टी बातें कर रहा था। व्हाट? इंसार ने बदतमीज़ी से इनकी जानिब देखा। हद है बेवकूफ़ी की, फजूल और बेमानी बात को दिल से लगाकर बैठी हो, बेवकूफ़ औरत। मेरे नज़दीक इस बात की अहमियत है और ना ही कोई हकीकत। इंसार आपकी नज़र में वो बात गैर अहम होगी, मगर मेरे लिए इज़्ज़त का सवाल है। मेरे भाइयों की बेटियां और बेटा मेरे बच्चों के नाम से मंसूब हैं। मैं भाइयों और माँ के सामने झूठी नहीं बन सकती और और अहमियत इस बात की भी है कि हमारे बच्चे भी इन रिश्तों पर राज़ी और ख़ुश हैं और अबीरा भी असजद को पसंद। चुप करो। इंसार साहब ने बीवी की बात काटी। अबीरा को वही करना होगा जो मैं चाहता हूँ, क्योंकि ना सिर्फ अबीरा को अच्छा पैसे वाला पढ़ा लिखा लड़का मिलेगा, बल्कि इस तरह हमारे बिज़नेस को भी काफ़ी बेहतर और पॉजिटिव पॉइंट्स मिलेंगे। इंसार अपना हतमी फ़ैसला सुनाकर जा चुके थे। ममा, अबीरा जो कमरे के बाहर खड़ी माँ बाप की बातें सुन रही थी, भागकर शफीका के पास आ गई। शफीका दोनों हाथों में सर थाम कर रो रही थी। अबीरा, तुम्हारा बाप पागल हो गया है। मैं क्या मुंह दिखाऊंगी अपने भाइयों को? इतने अरसे बाद तुम्हारे बाप को रिश्ते में बुराई नज़र आई है। कितनी तरक्की, कितना पैसा चाहिए इनको। मामा प्लीज़ खुद को संभालें। अबीरा भी माँ के साथ रोने लगी थी। बासिक, बासिम और अबीरा ने कितना समझाया, मगर इंसार साहब की ना हाँ में ना बदली। इनका कहना था कि मैं अपनी बेटी को वापस पसमानदगी में नहीं भेजूंगा और फरहान जैसा लड़का नसीब से मिल रहा है। शफीका बेगम सख्त ज़हनी अजियत का शिकार थीं। अबीरा का बुरा हाल था। बासिक और बासिम भी परेशान थे। बाप के साथ बदतमीज़ी भी नहीं कर सकते थे। शफीका बेगम अपनी माँ से भी वाकिफ़ थीं, जो असूलों की पक्की और ज़बान पर कायम रहने वाली ख़ातून थीं। असूलों पर कभी भी समझौता ना किया। आने वाले हालात से शफीका बेगम सख्त हरासा थीं कि किस मुँह से अबीरा की शादी और रिश्ते की बात करती, कैसे कहती कि अबीरा और असजद का रिश्ता ख़त्म कर दिया जाए और नतीजा ऐन शफीका बेगम की तवक्कात के मुताबिक निकला। सुल्ताना बेगम ने सुना तो हत्ते से उखड़ गईं। शफीका, अब तुम्हें अपनी बेटी के लिए भाई का घर हकीर लग रहा है, तुम्हारे म्यार पर पूरा ना उतरने वाला। अगर ऐसी बात है तो ठीक है, हम तीनों बच्चों के रिश्ते ख़त्म करने का ऐलान करते हैं। अम्मा ने हतमी अंदाज़ अपनाया। अरे अरे अम्मा, कैसी बातें कर रही हैं, वो तो सिर्फ असजद। अतिया बेगम ने हल्का सा एहतजाज किया।
अतिया चुप करो तुम, जहाँ मेरी ज़बान का पास नहीं वहाँ मुझे उन लोगों की ज़रूरत नहीं है। समझ लो आज से शफीका से हमारा रिश्ता भी ख़त्म हो गया। सुल्ताना बेगम गुस्से से पेचोताब खा रही थीं। अरे अम्मा ऐसा ना करें। सबूही ने कुछ कहना चाहा मगर अम्मा के जाहो जलाल के आगे वो चुप हो गईं। दूसरी जानिब शफीका के साथ सबसे ज़्यादा बासिक तड़प गया था। इसे नानों से ये उम्मीद ना थी। इसने बहुत कोशिश की कि बात करे, लेकिन अम्मा जी ने सबको मना कर दिया कि अब शफीका से कोई बात ना करे। इधर शफीका का भी रो रो कर बुरा हाल था। मैका छूट गया था, रिश्ते ख़त्म हो गए थे। यहाँ पर सबसे ज़्यादा असर alishba पर हुआ था। अचानक से सब रिश्ते ख़त्म हो गए। बासिक और इसका रिश्ता यूं पल भर में ख़त्म हो जाएगा ये तो सोचा भी ना था। वो तो बचपन से लेकर आज तक सिर्फ़ और सिर्फ बासिक के बारे में सोचती चली आ रही थी। इसके दिलो दिमाग पर सिर्फ़ और सिर्फ बासिक का राज था। इसने बासिक को चाहा था दिल की शिद्दतों के साथ। बासिक के साथ सारी ज़िंदगी गुजारने के सपने देखती आई थी, जबकि हफ्सा पर इतना असर ना हुआ था। वो फितरतन लाउबाली थी, लेकिन वो ख़ुद alishba को समझाती, इसका दिमाग इधर उधर लगाने की कोशिश करती थी। दोनों इम्तिहानात से फ़ारिग हुई तो alishba के लिए अच्छा सा रिश्ता आ गया और तैयारियां शुरू हो गईं। alishba को यकीन हो गया था कि सब कुछ बदल चुका है, पहले जैसा कुछ ना रहा था। पुराने रिश्ते ख़त्म करके नए रिश्ते बनने जा रहे थे। घर वालों की खुशी और रजामंदी के लिए इसने ख़ुद को हालात के सुपुर्द कर दिया। गोया कि लुकमान साहब और एजाज़ साहब भी बहन से रिश्ता ख़त्म हो जाने पर अफसुर्दा थे, मगर अम्मा के सामने चुप थे। घर में बुझे दिल के साथ alishba की शादी की तैयारियां शुरू हो गईं और घर में छाया जमूद टूटा और सब लोग इंतज़ामात में लग गए। झटपट रिश्ता तय हुआ और तारीख भी तय हो गई। alishba भी गुजरी हुई यादों को भूलकर नई ज़िंदगी की शुरुआत करने जा रही थी। शादी वाले दिन भारी भरकम जोड़े, मेकअप और ज्वेलरी में वो गज़ब ढा रही थी। सारे इंतज़ामात हो चुके थे, दुल्हन वाले हॉल पहुंच चुके थे। हफ्सा अपनी सहेलियों के साथ बारात का इंतज़ार कर रही थी। लुकमान साहब, एजाज़ साहब और असजद ख़ानदान के कुछ लोगों के साथ हॉल के गेट पर बारात के मुंतज़िर थे, जबकि हॉल के अंदर अतिया और सबूही मेहमानों को देख रही थीं। एक तरफ सुल्ताना बेगम अपनी दुल्हन बनी बेहद हसीन पोती को देख रही थीं। आज इनका दिल बुरी तरह से भर गया था। पोती की जुदाई का गम और साथ साथ शफीका की भी याद आ रही थी। इकलौती बेटी थी उनकी, बज़ाहिर वो मजबूत थीं, मगर न जाने क्यों अंदर से दिल डोला जा रहा था। अनजाना सा खौफ आस पास मंडला रहा था। हॉल मेहमानों से भर चुका था। टाइम गुजरता जा रहा था और बारात का कोई पता ना था। अब तो लुकमान साहब और एजाज़ साहब भी सख्त तशवीश का शिकार हो गए थे। कई बार फ़ोन किया मगर कोई भी कॉल रिसीव नहीं कर रहा था। अजीब बेचैनी और इज़्तिराबी तारी थी। एजाज़ अहमद अंदर बाहर हो रहे थे। असजद अलग परेशान था। सबूई के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। अनजाने खौफ से दिल लरज़ रहा था, जैसे न जाने क्या अनहोनी होने वाली है।
अम्मा बारात आने और हमारी कॉल रिसीव ना करने का मतलब अच्छा नहीं हो सकता। मेरा तो दिल दहला जा रहा है, मुझे तो लग रहा है कि वो लोग बारात नहीं ला रहे। अतिया बेगम ने सास के पास आकर कहा तो सुल्ताना बेगम कांप गईं। अतिया ऐसी बदफाल तो ना निकालो, कोई मजबूरी होगी, कोई मसला होगा, अल्लाह ना करे कि कुछ बुरा हो, देर सवेर तो हो ही जाती है। कहने को तो सुल्ताना बेगम कह रही थीं, मगर अंदर से वो भी बहुत परेशान थीं कि न जाने क्या होने वाला है। और इधर लुकमान साहब के पास शफीका की कॉल आई थी। बेतहाशा सिसकियों के साथ इसने इंसार साहब के इंतकाल की खबर दी थी। लुकमान आंखें फाड़े मुंह खोले कॉल सुन रहे थे। तसल्ली के अल्फाज भी मुंह से ना निकल रहे थे। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि खुशी के इस मौके पर यह क्या हो गया। ऐन आज के दिन इंसार साहब का इंतकाल, अम्मा को ये खबर कैसे दें? इनकी हालत पर एजाज साहब और अरशद भी परेशान थे। अभी वो इस परेशानी से ही ना निकल पाए थे कि एक और ख़बर मिली जिसने सबके औसान ख़ता कर दिए। सबूही चकरा कर गिर पड़ी। सुल्ताना बेगम दिल पर हाथ रखे बेहोश हो गईं। alishba की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। बारात पर फायरिंग हुई थी और दूल्हा मौके पर हलाक हो गया था। उफ, ये क्या हादसा हो गया था। शादी का माहौल मुकम्मल सोग में बदल चुका था। हर आंख अश्कबार थी, हर चेहरा अफसुर्दा था। आने वाले मेहमानों ने घर वालों को संभाला। कोई अस्पताल भागा तो कोई डॉक्टर को बुला लाया। अजीब मंजर देखने में आ रहे थे। तौबा तौबा, अल्लाह पाक महफूज रखे। alishba के साथ ये कैसी बदशुगनी हो गई। पहले रिश्ता ख़त्म, इंसार भाई का इंतकाल और अब जहाँ जहाँ दूल्हा ख़त्म। alishba के कदम ठीक नहीं, इसे खुशियाँ रास नहीं। ये मनफी राय और सोच अतिया बेगम की थी। alishba को लेकर अस्पताल गए थे। सबूही इसको संभाल रही थी। लुकमान साहब, एजाज साहब और अरशद दूल्हे के घर गए थे। alishba बार बार होश में आती और अपने हाथों की चूड़ियाँ तोड़ती और फिर बेहोश हो जाती। हफ्सा भी बुरी तरह से रोती हुई alishba को संभाल रही थी। हालात अचानक इस तरह बदल गए थे कि हर कोई परेशान था। शफीका अम्मा से बात करना चाह रही थी कि अम्मा, जिसने आप लोगों का दिल दुखाया वो तो चला गया, अब मुझे माफ़ कर दें। सुल्ताना बेगम माँ थीं, इनका दिल भी पिघल गया था। alishba के लिए भी शफीका बेगम बहुत रोईं। होनी को कौन टाल सकता है, कभी अल्लाह पाक देकर आजमाता है और कभी लेकर आजमाता है। बंदा वही है जो इसकी रज़ा में राज़ी है। खुशियों में उस रब का शुक्र अदा करें जिसने खुशियाँ अता की हैं, और दुख में सब्र करें कि सब्र करने वालों के साथ अल्लाह ख़ुद होता है। यही हालात alishba के थे। इसको पे दर पे जिन हालात का सामना करना पड़ रहा था, इसके लिए सख्त अजियत का बाइस थे। इस पर अतिया बेगम की मनफी बातें और तंजिया नज़रों से वो खौफजदा रहने लगी थी। वो तो अब खुल्लम खुल्ला ऐसी बातें करती कि सबूही या alishba सुनती तो तड़प जाती।
वक्त बहुत बड़ा मरहम है, आहिस्ता आहिस्ता बड़े से बड़े ज़ख्मों को भी ठीक कर देता है। वक्त गुजरता रहा, शफीका बेगम का राब्ता बहाल हो गया था। वो हद दर्जा शर्मिंदा थीं और alishba की जानिब से भी फ़िक्रमंद थीं। अरे आपा शुक्र करें आप, आप बच गईं। अल्लाह पाक इंसार भाई के दर्जात बुलंद फरमाए। उन्होंने सही फ़ैसला किया था। अल्लाह का शुक्र है कि आपकी बेटी अपने घर में खुश है। इसको ज़रिया बनाया ये रिश्ता ख़त्म हो गया। एक रोज़ शफीका बेगम ने पुराने रिश्ते दोबारा से जोड़ने की बात की तो अतिया बेगम ने सरगोशियाना लहजे में फ़ोन पर कहा, मैं समझी नहीं भाभी। शफीका बेगम इनकी बात को ना समझ पाईं। अरे भाई शफीका, तुम भी बहुत भोली हो। देखो भाई, मैं बात साफ़ करती हूँ। alishba के कदम मनहूस हैं। तुमको याद नहीं, बचपन से ही इसके साथ ऐसा हुआ है। मैंने हमेशा से ये बात नोट की है और किसी को नहीं बताई। जिस दिन वो पैदा हुई थी उस रोज़ सबूई की दादी का इंतकाल हुआ था। इसका सवा महीना था जब सबूई की खाला का इंतकाल हुआ था। पहले दिन स्कूल गई तो उस रोज़ एजाज़ मियाँ की गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ। इन्हें अच्छी खासी चोटें आई थीं और अब इंसार भाई, अल्लाह पाक महफूज रखे इन्हें। किसी का जवान जहाँ बेटा ख़त्म हुआ, इस माँ का क्या हाल होगा जिसका बेटा शादी के दिन यूँ चला गया। आपा सच पूछो तो मुझे खौफ आने लगा है। हाँ भाभी, आप सच कह रही हैं। शफीका को भी इनकी बातों में सच्चाई लगी। हाँ, अगर तुम चाहती हो तो हम बासिम और हफ्सा की शादी कर लेते हैं। बुरा ना मानना, मगर मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी पर इसका भी साया पड़े। अतिया बेगम ने कहा तो शफीका बेगम चुप हो गईं। अबीरा की शादी हो चुकी थी, वो वहीं ऑस्ट्रेलिया में सेट थी और इधर अरशद के लिए भी लड़की देखी जा चुकी थी। alishba का निकाह भी शादी से एक दिन पहले हो चुका था। वो तो बेवा ही कहला रही थी। सख्त अजियत और तकलीफ़ दह हालात का सामना करना पड़ता जब लोग इसे कभी हमदर्दी तो कभी नफ़रत की निगाह से देखते, तरह तरह की बातें करते। वो ख़ुद को मुजरिम समझने लगती। कमरे में आकर बेतहाशा रोती। ऊपर से शफीका फुप्पो का रवैया भी कुछ बदल गया था। बासिक ने भी एक दो बार ही सरसरी सी बात की थी। जब बुरा वक्त आता है तो साया भी साथ छोड़ देता है। ये तो दुनियावी रिश्ते थे जो हालात के साथ बदल गए। सुल्ताना बेगम alishba को देखकर कुढ़ती रहती, सबुई भी छुप छुप कर रोती रहती। और जब से ये पता चला था कि शफीका पाकिस्तान आने वाली है और हफ्सा और बासिम की शादी कर देंगी, alishba और ज़्यादा टूट चुकी थी। तय ये पाया था कि शफीका सीधा इस्लामाबाद जाएंगी, वहाँ ससुराल वालों से मिलकर अपने घर को साफ़ करवा कर फिर कराची आएंगी और शादी की तारीख वगैरह तय कर देंगी। सुल्ताना बेगम चाहती थी कि शफीका alishba के लिए भी बात करे, लेकिन वो तो बिल्कुल चुप थी और alishba का जिक्र तक ना करती। हालांकि अभी भी बहुत सारे लोग alishba के लिए ख्वाहिशमंद थे, इसको अपनाना चाहते थे, मगर alishba ने साफ इनकार कर दिया था और सब इसकी तरफ से चुप हो गए थे। वो जिन हालात से गुजरी थी वो बहुत तकलीफ़ दह थे, ये बात सभी जानते थे। इसको इसके हाल पर छोड़ दिया था।
अक्सर चांदनी रातों को जब दिल गम से बोझल हो जाता तो वो छत पर चली आती और चांद को तकते तकते इसकी आंखें भीग जाती। रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हो चुका था। सबूही और alishba हमेशा रमज़ानुल मुबारक शुरू होने से पहले ही ईद के हवाले से शॉपिंग कर लेते थे। रोज़ों में घूमना अच्छा नहीं लगता था। वैसे भी अब alishba में पहले जैसी ईद की खुशी या तैयारियां करने की कोई ख्वाहिश ना थी। वो दिल ही दिल में रोती मगर बज़ाहिर घर वालों की हालत देखते हुए ख़ुद को किसी हद तक नॉर्मल कर लिया करती। हफ्सा और alishba से दिली लगाव और हमदर्दी थी, जबकि अरशद की बीवी मारिया भी अच्छी थी। नमाज ज़ोहर से फ़ारिग होकर alishba कुरान पाक की तिलावत करती और फिर किचन में चली जाती। अफ्तार के थोड़े बहुत इंतज़ामात कर लेती। उस रोज़ भी वो किचन में जा रही थी, तभी दादी के कमरे से आती हुई आवाज़ों से मालूम हुआ कि हफ्सा और बासिम का निकाह होने जा रहा है और साथ ही ताई अम्मा के alishba के लिए कहे गए अल्फाज। alishba की आंखें नम हो गईं। अल्लाह पाक मेरा साया कभी भी हफ्सा पर ना डाले, वो हमेशा शादो आबाद रहे, आमीन। दिल से दुआ की और किचन की तरफ चली गई। वो सचमुच खुद को मुजरिम समझने लगी थी, जैसे अब खुशियों पर इसका कोई हक ना था। वो हफ्सा से कटी कटी रहने लगी, मुबादा इसका साया हफ्सा की ज़िंदगी पर कोई बुरा असर ना डाले। अतिया बेगम बहू और हफ्सा के साथ मिलकर तैयारियां कर रही थीं। शफीका बेगम ईद से पहले आने वाली थीं और अब इनका इरादा मुस्तकिल पाकिस्तान में सेटल होने का था, क्योंकि वहाँ से दिल भर गया था। अब वो अपने लोगों में वक्त गुजारना चाहती थीं। रिहाइश तो इस्लामाबाद में ही थी, अपना घर भी मौजूद था। ईशा की नमाज और तरावी से फ़ारिग होकर alishba ने हस्ब मामूल सबके लिए चाय पकाई और चाय का कप लिए सुल्ताना बेगम के कमरे में आ गईं। सुल्ताना बेगम ने इसे अपने पास बिठा लिया। alishba, तुमने हफ्सा के निकाह की तैयारी कर ली? सुल्ताना बेगम ने पूछा। दादो, मुझे क्या तैयारी करनी है? सवाल पर सवाल करके खाली खाली नज़रों से दादी को देखा। सुल्ताना बेगम दुखी हो गईं। वैसे दादो, मेरा नया सूट रखा है, पहन लूँगी। दादी को उदास देखकर alishba ने जल्दी से कहा, और वैसे भी मैंने कौन सा सामने आना है। ना चाहते हुए भी लहजा कड़वा हो गया। alishba मेरी जान, ऐसा नहीं कहते। कोई अगर गलत बात सोचता है तो सोचने दो, ये अल्लाह की तरफ से होने वाली बातें हैं। और अभी भी कितने लोग हैं जो तुम्हें अपनाना चाहते हैं, तुम्हारे लिए रिश्तों की लाइन लगी है बेटी। मेरी मानो तो तुम अपने लिए भी सोच लो, हम तुम्हारी तरफ से भी बेफिक्र होना चाहते हैं। सुल्ताना बेगम की आवाज़ रिंद गई थी। दादी मैं ठीक हूँ, आप फ़िक्र क्यों करती हैं, मैं खुश हूँ और अल्लाह की रज़ा में राज़ी हूँ। इसने लहजे को नॉर्मल बनाने की कोशिश की थी। मगर बेटा, हम चाहते हैं कि तुम अपने घर की हो जाओ। अबरी के घर वाले काफ़ी पीछे पड़े हुए हैं और हम चाहते हैं कि ईद के बाद हम तुम्हारे लिए इनको घर पर बुलवा कर कोई फ़ैसला कर लें।
दादो, जैसे आप लोग बेहतर समझें, alishba ने सर झुकाकर धीरे से कहा। मेरी बच्ची, अल्लाह आगे तुझे इतनी खुशियाँ दें कि तू सारे दुख भूल जाए, तेरा नसीब सितारों की तरह चमके, आमीन। सुल्ताना बेगम ने इसे गले लगाकर सदके दिल से दुआएं दीं। आखिरकार चांद रात आ गई। सुबह से ही अतिया बेगम की चिड़चिड़ाहट और झुंझलाहट अरूज पर थी। आज तो घर के ही लोग थे। शफीका बेगम अपने दोनों बेटों के साथ आ रही थीं। अबीरा ईद के बाद आने वाली थी। मुख्तसर से लोगों की तकरीब में बेहद तैयारियां थीं। सब लोग खुश थे। इतने अरसे बाद शफीका बेगम आ रही थीं। सुल्ताना बेगम बेचैनी से बेटी की मुंतज़िर थीं, जबकि लुकमान और एजाज साहब भी बेचैन हो रहे थे। हफ्सा बेहद खुश थी। alishba बिल्कुल नॉर्मल थी, किसी भी किस्म के जज्बात से आरी। हफ्सा के निकाह का जोड़ा, ज्वेलरी और सारी तैयारियां हो चुकी थीं। alishba ने एक चीज़ भी जाकर नहीं देखी, वो तो हफ्सा खुद ला लाकर एक एक चीज़ दिखाती थी। हफ्सा के दोस्तों ने और मारिया ने मिलकर रात को हफ्सा को मेहंदी लगा दी थी। alishba किचन में ही मसरूफ़ थी और सुबह से ही वो जानबूझकर किचन के कामों में लगी थी कि अतिया बेगम टोक ना दें। इफ्तार से कुछ पहले वो लोग पहुंचने वाले थे और निकाह की रस्म इफ्तार के बाद होनी थी। इफ्तार में चंद एक चीज़ें रखी गई थीं। खाना बाहर से आना था। निकाह का इंतज़ाम छत पर किया गया था। alishba लाख खुद को मुतमईन ज़ाहिर कर रही थी, लेकिन अंदर से दिल अजीब कैफियत का शिकार था। इतने अरसे के बाद बासिक आ रहा था। बासिक को सामने देखकर किसी तरह खुद को कंट्रोल कर पाएगी। बासिक का कैसा रवैया होगा? शफीका फुप्पो तो इसे मनहूस समझने लगी थीं। यकीनन बासिक भी गलत समझ रहा होगा, तभी तो इसने एक दो दफ़ा बात की थी, वो भी जब alishba बेवा हुई थी। वो अजीब हालात का शिकार थी। इफ्तार से कुछ देर पहले वो लोग आ गए। alishba ने किचन की खिड़की से देखा, सफ़ेद शलवार कुर्ते में बासिक बहुत अच्छा लग रहा था। alishba की आंखें नम हो गईं। सब लोग मिल रहे थे, रो रहे थे, जज्बाती मनाजिर थे। बासिक की बेचैन नज़रें इधर उधर भटक रही थीं। वो खिड़की से देख रही थी। alishba कहाँ हैं? शफीका ने इधर उधर देखते हुए आंखें साफ करते हुए सवाल किया। alishba, alishba, सुल्ताना बेगम की आवाज़ पर वो आ गई। सादा से पिंक कलर के कॉटन के सूट में बड़ा सा प्रिंटेड दुपट्टा सर पर डाले वो मासूम सी लड़की बासिक के दिल में उतरती चली गई। मेरी बच्ची, शफीका इसे लिपट कर एक बार फिर रो पड़ी। अस्सलाम वालेकुम, alishba ने बारी बारी बासिक और बासिम की तरफ देखकर कहा। सबुई ने हैरत और तासुफ से अपनी बेटी की जानिब देखा। किस खूबसूरती से वो अपने अंदर का तूफ़ान छुपा कर मुस्कुरा रही थी। तभी अजान की आवाज़ आई और सब लोग दस्तरख्वान की तरफ बढ़ गए। alishba जानबूझकर काम के बहाने किचन में मसरूफ़ थी। इफ्तार के बाद मर्द हजरात नमाज़ पढ़ने मस्जिद चले गए। वापसी पर काजी साहब को साथ लाना था। जब तक मारिया ने हफ्सा को तैयार कर दिया। हफ्सा बहुत अच्छी लग रही थी।
alishba दूर दूर से देख रही थी। मर्द वापस आ गए। छोटे से बने स्टेज पर हफ्सा और बासिम को बिठा दिया गया। सब लोग आसपास थे, बासिक भी पास खड़ा था। निकाह के फॉर्म भरे जा रहे थे और alishba जानबूझकर काफ़ी दूर खड़ी खुद को किसी न किसी काम में उलझा रही थी। अरे भाई, alishba कहाँ है? शफीका ने स्टेज पर बैठकर चारों तरफ देखा। alishba यहाँ आओ, हफ्सा के पास बैठो। अरे आपा, क्या कह रही हैं आप? शफीका की बात पर अतिया बेगम जल्दी से आगे आकर बोली, alishba को ना बुलवाएं, ये निकाह की रस्म है। हफ्सा बाद में मिल लेगी इससे। मैं ऐसे मौके पर कोई बदशुगनी नहीं चाहती, आपको पता है ना आपा। alishba की किस्मत कैसी है और ऐसे मौके पर मैं अपनी बच्ची पर इसका साया नहीं पड़ने दूंगी। अतिया बेगम ने शफीका बेगम के कान में सरगोशी की तो शफीका बेगम ज़ोर से हंस दी। सब लोग चौंके कि ये क्या खुसर फुसर हो रही थी। अरे भाभी, आप भी कमाल करती हैं, कैसी जाहिलाना और दकियानूसी सोच है आपकी, जो अल्लाह के फ़ैसलों को अपनी उल्टी सीधी सोचों पर रखकर कुफर कह रही हैं। ये मनहूस साया, बदबख्त, ये सब फजूल और जाहिलाना सोच है। सारे फ़ैसले अल्लाह पाक के होते हैं। किसी के साथ अच्छा बुरा होना, गलत या सही होना, इसमें अगर इंसानों की मर्ज़ी होती तो कभी भी किसी का बुरा ना होता। हर कोई अपने लिए अच्छा करता और अच्छा सोचता। हम सब अल्लाह के फ़ैसलों के मोहताज हैं। ये हमारी दीन से दूरी, कम इल्मी और निरी जहालत है कि हम अल्लाह के फ़ैसलों को इंसान से इस तरह मंसूब कर देते हैं कि जैसे इंसान ने अपने हाथों से किया है। मैं इन फरसूदा और जाहिलाना बातों को कतई नहीं मानती और मैंने तो पहले ही फ़ैसला कर रखा है कि पहले मैं बासिक और alishba का निकाह करूँगी और फिर बासिम और हफ्सा का। मेरी बड़ी बहू ही अपनी देवरानी लेकर आएगी। क्यों अम्मा? भाई एजाज़, आप लोगों को कोई एतराज़ तो नहीं है ना? मैं बहुत शर्मिंदा हूँ और आप लोगों से हाथ जोड़कर ये रिश्ता दोबारा से इस्तवार करना चाहती हूँ। शफीका बेगम ने पहले भावज को लताड़ा और फिर मुड़कर अम्मा और भाइयों को मुखातिब करके हाथ जोड़ते हुए आजिज़ी से सवाल किया। सब लोग हैरान और शशदर शफीका बेगम की बात सुन रहे थे। alishba जो चुप खड़ी फुप्पो की बातें सुन रही थी, बुखलाकर इधर उधर देखने लगी। बासिक इसके पास आ गया था। शफीका, तुमने आज हमारा दिल खुश कर दिया मेरी बच्ची। सुल्ताना बेगम ने आगे बढ़कर बेटी को गले लगाकर गोया इजाज़त दे दी थी। सब लोग ही खुश थे। alishba को अचानक मिल जाने वाली खुशी गैर यकीनी लग रही थी। बेशरम लड़की, दुपट्टा सर पर तो ले लो। बासिक की आवाज़ पर बुखलाकर जल्दी से दुपट्टा सर पर ले लिया। हफ्सा ने भागकर alishba को गले लगा लिया। अतिया बेगम मुंह फाड़े इस अचानक से बदल जाने वाली सिचुएशन को समझने की कोशिश कर रही थीं।
लुकमान साहब, इजाज साहब, सबूही, अरशद और मारिया भी बहुत खुश थे। हफ्सा संभालो अपनी देवरानी को, लगता है मुझे घूर घूर कर नज़र लगा देगी। बासिक की शरारत भरे जुमले पर alishba ने घबरा कर निगाहें झुका लीं। कभी कभी हालात यूं भी बदल जाते हैं। वाकई मेरा रब तो बड़ा रहीम व करीम है, जब चाहे हमारी झोलियों में इतना कुछ डाल देता है, ऐसी खुशियाँ दे देता है कि हमारी झोलियाँ इन खुशियों का बोझ बर्दाश्त करते करते तंग पड़ जाती हैं। ज़िंदगी में आने वाले इस खूबसूरत मोड़ ने सबके साथ alishba को इतनी खुशियाँ दे दी थीं कि इसे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे अपने रब का शुक्र अदा करे। कुछ देर बाद ही वो बासिक के पहलू में बैठी अपना जुमला हकूक़ बासिक के नाम कर रही थी। कितनी हसीन और दिलकश चांद रात इसकी ज़िंदगी में आई थी, जहां सारे बड़े मिलकर आइंदा के लाइहा अमल तैयार कर रहे थे। वहीं alishba और बासिक छत पर बैठे एक दूसरे के संग मीठी मीठी और मध्यम सरगोशियों में मसरूफ़ थे। कल आने वाली ईद इनके लिए कितनी खूबसूरत थी। खुशियाँ बहारों की सूरत लौट आई थीं। अरे दुल्हन बेगम, अगर फुर्सत मिल गई है तो नीचे आ जाएं, हम सब मेहंदी लगवाने जा रहे हैं। मारिया की शोख आवाज़ पर alishba मुस्कुराती हुई नीचे की जानिब भागी और बासिक खिलकर हंस दिया था।